नमस्कार दोस्तों, journey of Electrical में आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा एक नया टॉपिक है circuit breaker. Circuit breaker के ऊपर जो नेम प्लेट लिखी रहती है उसका जो डेटा है वो क्या शो कर रहे हैं उसके बारे में आज हम थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आज हम जो ले रहे हैं वो है हमारा ACB circuit breaker. ACB means air circuit breaker. दोस्तों, ये जो दिख रहा है वो है हमारा L&T का circuit breaker, Larsen and Toubro. तो दोस्तों, ये जो मैं आपको आज ये जो circuit breaker है, circuit breaker के ऊपर ये जो नेम प्लेट है, ये जो डेटा लिखे हैं, ये डेटा के बारे में आपको आज मैं बताऊंगा। ये हमारा circuit breaker के ऊपर जो circuit breaker को ऑन करने के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए ट्रिपिंग पुश बटन है, ये क्लोज पुश बटन है, ये हमारा हैंडल है जो इसकी मदद से हम लोग circuit breaker को चार्ज कर सकते हैं, स्प्रिंग चार्ज। ये ऑन ऑफ का circuit breaker इंडिकेशन दिखाता है, ये स्प्रिंग चार्ज है या नहीं इसका इंडिकेशन दिखाता है। तो दोस्तों, ये जो मैं आपको फुल फॉर्म जो बताऊंगा उसको भी आप नोट कर लीजिए, क्योंकि बहुत से बार इंटरव्यू किस क्वेश्चन पूछते हैं कि इसका फुल फॉर्म बताओ, तो आप इंटरव्यू में आसानी से अगर आपका नाम उसका नाम पता रहेगा तो आप आसानी से उसका नाम बता सकते हैं। तो फर्स्ट ये जो दिख रहा है हमारा L&T का circuit breaker है, C N C S one two five zero C, ये circuit breaker का मॉड्यूल नंबर है। circuit breaker का कोई भी डेटा अगर हम लोग ऑनलाइन देखना चाहते हैं या फिर उसका पीडीएफ देखना चाहते हैं तो ये जो मॉड्यूल नंबर है, ये मॉड्यूल नंबर डाल के ही हम उसका पूरा डेटा हम लोग चेक कर सकते हैं। circuit breaker का सिंबल है ये जो I S one three nine four seven two I E C B S E N, ये जो डेटा है ये हमारा इंडियन स्टैंडर्डाइज जो circuit breaker बनाने के लिए जो फॉर्मूलास होते हैं, जो डिज़ाइंस होते हैं, उसके हिसाब से लार्सन एंड टुब्रो ने ये जो ACB circuit breaker बनाया है। तो ये जो डेटा जो शो कर रहे हैं वो पूरा circuit breaker बनाने का फॉर्मूला और उसके डिज़ाइन के अनुरूप है। तो आगे हम चलते हैं। I N, I N मतलब nominal current. हमारा nominal current circuit breaker का one two five zero ampere है, मतलब कि एक हज़ार दो सौ पचास तक हाई करंट अगर पास हुआ सर्किट ब्रेकर के अंदर से तो ये 1250 तक हाई करंट सहन करने की क्षमता रख सकता है। 1250 एम्पियर करंट तक वो सर्किट ब्रेकर के अंदर जो इंटरनल पार्ट्स होते हैं उसको डैमेज नहीं होने देता है। बिना डैमेज होने हुए वो प्रोटेक्शन कर सकता है और आगे जो इक्विपमेंट है उसका भी प्रोटेक्शन कर सकता है। 1250 के ऊपर जब एम्पियर जाएगा, हाई करंट लेगा, तो इंस्टेंटली सर्किट ब्रेकर ट्रिप हो जाएगा। UE UE means operating voltage. जो हमारा सर्किट ब्रेकर है, ये सर्किट ब्रेकर हमारा 415 वोल्ट मतलब 415 वोल्ट से ऑपरेट होता है और इसकी फ्रीक्वेंसी 50 टू 60 हर्ट्ज तक रहती है। नॉर्मली Indian Standards के हिसाब से 50 टू 60 हर्ट्ज हम लोग कर सकते हैं। आगे है ICU. ICU means ultimate breaking capacity. Ultimate breaking capacity मतलब ये दोस्तों जो शॉर्ट है उसका फुल फॉर्म मैं दिखा रहा हूँ, आप अवश्य नोट कर लीजिएगा, इंटरव्यू में आपको बहुत काम आएंगे। I N means nominal current, ICU means ultimate breaking capacity, UE means operating voltage. अगर देखो आईसीयू मीन्स जब भी अगर शॉर्ट सर्किट होता है तो सर, शॉर्ट सर्किट के टाइम पे सर्किट ब्रेकर की इतनी कैपेसिटी है कि वो 50 किलो एम्पियर, पचास हज़ार एम्पियर तक वो करंट सहन कर सकता है। तो इसके हिसाब से इसकी डिज़ाइन की गई है। अगर सर्किट ब्रेकर 50 किलो एम्पियर तक हाई करंट पास होता है तो वो करंट सहन कर सकता है और बिना डैमेज किए उसके जो इंटरनल पार्ट्स है वो प्रोटेक्शन हो सकते हैं। Next ICS. ICS means service capacity. ICS है वो service capacity है, वो भी कितना है हमारा 50 किलो एम्पियर है। मतलब कि आईसीयू एंड आईसीएस ये दोनों इक्वल होना चाहिए। ICU is equal to ICS equal होना चाहिए। जबकि manufacturer ट्रायल लेता है, जब सर्किट ब्रेकर बनाता है मैन्युफैक्चरर, जब डिज़ाइन करता है उसी वक्त पूरा डिज़ाइन होने के बाद वो सर्किट ब्रेकर ट्रायल के लिए होता है। तो ट्रायल जब लिया जाता है तो 50 किलो एम्पियर तक जैसे ही लोड बढ़ेगा या कोई शॉर्ट सर्किट होगा तो 50 किलो एम्पियर तक वो उसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी है। मतलब जब भी कोई फॉल्ट होगा या फिर लोड बढ़ेगा तो 50 किलो एम्पियर तक वो लोड वो ब्रेकर अपना सहन कर सकता है। उसके बाद वो ट्रिप हो सकता है। अगर ट्रिप नहीं होगा 50 किलो एम्पियर के बाद अगर ट्रिप होता नहीं होता है तो ब्रेकर के इंटरनली पार्ट्स या फिर आगे जो पार्ट्स लगे हुए थे उसको कोई ना कोई प्रॉब्लम होने की संभावना होती है। तो I C U is equal to I C S होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 50 किलो एम्पियर पे इंस्टेंटली ट्रिप होना ही चाहिए। वन सेकंड के अंदर वो इंस्टेंटली ट्रिप हो जाना चाहिए, तभी वो ब्रेकर की डिज़ाइन ओके है। Next I C W, I C W means with hold capacity. I C W मतलब with hold capacity for one second. मतलब जब भी अगर इंटरनली शॉर्ट सर्किट होता है तो बहुत ज़्यादा हाई करंट फ्लो होता है, तो उसी टाइम इंस्टेंटली वन सेकंड में ब्रेकर ट्रिप हो जाना चाहिए और इंटरनल प्लाट पार्ट जो है वो प्रोटेक्शन हो सकते हैं। तो दोस्तों यही मतलब है। बहुत सारे मित्र दोस्तों के यो इसका डाउट होता होगा ये सब लिखा क्या है, I N U E I C U I C W I C S. तो फिर से मैं उसका फुल फॉर्म आपको बता देता हूँ। I N means nominal current, वो जो हमारा है वन टू फाइव ज़ीरो उसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी है। U E means operating voltage, 415 voltage पे वो ऑपरेट होता है 50 to 60 hertz. And I C S means service capacity 50 kilo ampere. I C S और आई सी यू दोनों इक्वल्स होना चाहिए डिजाइन्स और फॉर्मूलाज के हिसाब से। Next I C U, I C W means with hold capacity 50 kilo ampere for one second. तो दोस्तों इस हिसाब से हमारा सर्किट ब्रेकर का जो फॉर्मूला होता है, डिज़ाइन जो इंडियन स्टैंडर्डाइज के हिसाब से होता है, उसके हिसाब से manufacturer design करता है। ब्रेकर बहुत सारे होते हैं, L&T के होते हैं, सीमेंस को होते हैं, ABB के होते हैं, स्नाइडर के होते हैं। ये हमारा जो लिया है वो L N T trans L N T का है और ACB types है। A C B means air circuit breaker. और ये जो यूटिलाइजेशन कैटेगरी है वो है हमारी B category types. B category types means जब भी सर्किट ब्रेकर अगर आ, उसका प्रोटेक्शन के लिए हम लोग सेट आ, सेटिंग करते हैं उसके लोड के हिसाब से और उसकी आ, जो कैपेसिटी है उसके हिसाब से हम यूटिलाइजेशन कैटेगरी हम लोग सिलेक्ट करते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही various type circuit breakers and उसके जो इक्विपमेंट्स है, डेटास है, उसके बारे में आप सबको आगे भी दिखाऊंगा। मेरे चैनल में आप नए हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार।